पीम नरेंद्र मोदी के संसदियक शेत्र वारा नसी में लगातार हो रही बरसात देखा जा रहा है कि शहर में हुई पहली बारिश ने नगर निगम के सारे दावों को खोखला कर दिया मौसम विभाग के द्वारा जारी किये गए तीन दिनों तक मानसून के दस्तक देने के बाद बुधवार को वारा नसी में देर राथ से ही लगातार बारिश होने के बाद बनारस की सठके नदी तालाब बन गई जिसके बाद नगर निगम की सफाई व्यवस्था पूरी तरह ध्वस्थ नजर आई बनारस के तमाम घणी आबादी वाले क्शेत्र सहित कोदौलिया, गिरजाघर, वारा नसी के एंट रेलवे स्टेशन सहित तमाम जगहों पर लगातार हो रही बारिश के बाद जलजमाव से जनजीवन अस्थ व्यस्थ नजर आई वहीं दूसरी और वारा नसी के व्यापारियों ने सफाई व्यवस्था को नाकामी बताई वा नगर निगम नगर निगम को जम कर कोसा पैसा कहां जा रहा है वह बन्यों पता नहीं जन तक हो नहीं पता है कि जारों तरफ बारिश से गलिया बल गेंगे सरके बल गेंगे दोर खटनाए हो रहे हैं और अभी तो यह पेडली बारिश है अभी तो पुरा मानसून बाकी है अब देखे आगे क्या होता है नगर निगम कहती है इसा फाई बेवसा मुकमल की जा रही है से बावजूद पानी लगातार जंब रहा है नगर निगम के अधिकारियों से बोलना चाहता हूं कि वह बर आकर जमीन पर आकर देखें वह एसी बेटके उस देखने तो कुछ नहीं होता है आप जमीन पर आकर लेकिन वो देख के कहते हैं यहीं बनार्श का अस्थित को है पी एम मोधी कहते हैं कासी को क्योटो मनाएंगे क्या लगता है इसा क्योटो मन पाएंगा मनीज बोलना चाहता हूं कि हमारा वो पुराना वाला कासी है हमें लोगदा दीजिया हमें क्योटो नहीं चाहिए उत आप देख रहें आप खुद मुदिया वाले आप खुद देख रहें किया बेवस्ता है इस समय काशी का और क्योटो मन छोड़ दीए इसमा सिटी भी नहीं है यह पुराना की काशी है और जल जमाओ इतना ज्यादा हो गया है सब जगा बेवस्ता है एकम थ्वस्त हो गईग झाले खुद झाले नहीं है